डेढ़ सौ साल पुराने बरगद के पेड़ जिसे एक साल पहले ही ट्रांसप्लांट किया गया था, पर्यावरण दिवस पर केक काटकर उस बरगद के पेड़ का जन्मदिन मनाया गया। जन्मदिन के अवसर पर बरगद के पेड़ को सजाया गया और बरगद के पेड़ के क्षेत्र में एक सुंदर रंगोली भी बनाई गई। इस अवसर पर नगर आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन बी ने उद्यान विभाग की पूरी टीम की सराहना करते हुए उन्हें बधाई दी।
पेड़ का जन्मदिन मनाते हुए उपायुक्त रविंद्र भेलावी, कार्यपालक अभियंता नरेश बोरकर, उद्यान अधीक्षक उद्यान विभाग के कर्मचारी अमोल चौरपनकर सहित गोरेवाड़ा क्षेत्र के नागरिक विशेष रूप से उपस्थित थे। नागरिकों ने नगर पालिका के कार्यों की सराहना की और इस बरगद के पेड़ को पुनर्जीवित करने के लिए बधाई दी है। अंचल में गोरेवाड़ा झील के पास क्वार्टर क्षेत्र में एक पुराना विशाल बरगद का पेड़ पिछले साल मई के महीने में आई आंधी के कारण उखड़ गया था। करीब डेढ़ सौ साल पुराने और सत्रह फीट के घेरे वाले पेड़ को नया जीवन देने का फैसला उद्यान विभाग ने लिया। इस प्रशंसनीय व सराहनीय कार्य के लिए नगर आयुक्त ने तत्काल अनुमति प्रदान कर दी। पेड़ के मूल स्थान यानी गोरेवाड़ा झील के पास पेड़ को लगाने की चुनौती स्वीकार की गई। पिछले साल ट्रांसप्लांट के दौरान उद्यान विभाग के कर्मचारियों ने गिरे पेड़ की सभी शाखों को काट दिया था। पेड़ की ऊंचाई जड़ से 20 फीट तक रखी जाती थी। ऐसा करते हुए नगर पालिका के कारखाना विभाग के माध्यम से जेसीबी से 25 फुट चौड़ा व 12 फुट गहरा गड्ढा खोदा गया। यह सुनिश्चित करने के लिए कि पूरे देखभाल की गई थी और सफल प्रत्यारोपण के बाद पेड़ जीवित रहे। पौधे के विकास के लिए खोदे गए गड्ढे को कीटाणुरोहित किया गया, मिट्टी खाद सब डाला गया। इस सफल प्रदर्शन के बाद एक साल से यह पेड़ लहरा उठा है और पक्षियों ने भी पेड़ पर अपना बसेरा बना लिया है। विश्व पर्यावरण दिवस पर सोमवार 5 जून को पेड़ के सफल प्रत्यारोपण को पेड़ का जन्मदिन मनाकर मनाया गया। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।